एवरीवन, आज हम लोग लेक्चर नंबर थ्री पे आ रहे हैं, Humanities पढ़ रहे थे btech 3rd semester, ठीक है। तो यहाँ पे क्या देख रहे थे बाबू कि जो आप पीछे लेक्चर्स में देखेंगे उससे आगे आज का है टॉपिक करेक्टरिस्टिक या फीचर्स ऑफ ए लैंग्वेज। किसी लैंग्वेज का क्या फीचर्स है या क-, क्या करेक्टरिस्टिक है, ठीक है। तो पहला जो करेक्टरिस्टिक है यानी पहला जो फीचर्स है वो language is a artificial. Language क्या है, एक आर्टिफिशियल है, यानी मैन द्वारा थ-, अ, उसको डेवलप किया जाता है, ठीक है। अब मान लीजिए आपके भी, आपके प्रति हम, अ, अच्छा सोच रहे हैं तो क्या है, हमको नेचर थोड़ के दिया, अ, मतलब प्रकृति के द्वारा हमको थोड़े प्राप्त हुआ, हम तो खुद अपने आपके प्रति अच्छा सोच रहे हैं, ठीक है, खुद डेवलप कर रहे हैं। वही बगल वाले आपके साथ खड़ा है उनके बारे में हम गंदा सोच रहे हैं, तो यहाँ पे क्या हो रहा है, खुद से डेवलप्ड हो रहा है, ठीक है, मतलब हम मेरे द्वारा डेवलप्ड किया जा रहा है। तो जब किसी द्वारा डेवलप्ड किया जाता है, जब किसी द्वारा बनाया जाता है, उसको हम लोग आर्टिफिशियल कहते हैं। तो language is a artificial, man has created language for his convenience to express his thought and experiences, ठीक है। एक्सप्रेस मतलब जो आपका थॉट्स है किसी पर्सन के प्रति, किसी व्यक्ति के प्रति, वो क्या होता है, डेवलप्ड किया जाता है, क्रिएट किया जाता है, ठीक है। हमको आप पे गुस्सा करना है तो आप कुछ ऐसा काम कर दिए जिससे हम आप, आप पे गुस्सा कर दिए, मतलब खुद गुस्सा क्रिएट किए। कभी-कभी ऐसा होता है ना, आप घर पे रहते हैं, आप कोई सामान तोड़ दिए लेकिन आपके अपा-, आपके पापा आप पे गुस-, नहीं गुस्साते हैं, मतलब वो आपके प्रति कोई थॉट क्रिएट नहीं किए, अगर क्रिएट कर देते तो गुस्सा हो जाते। मतलब यहाँ पे क्या हो रहा है, खुद से क्रिएशन हो रहा है, क्रिएशन हो रहा है, मतलब लैंग्वेज is a artificial, ठीक है। सेकेंड पॉइंट आते हैं, लैंग्वेज is a restricted. अब यहाँ पे लैंग्वेज is a restricted क्या है, when we translate our thought into language some meaning is lost into the process, so sometimes we feel unable to express our thoughts in word because all, uh, all can not be explained through the words. कभी-कभी क्या होता है कि हम किसी बात करते समय किसी मीनिंग को वहाँ पे छोड़ देते हैं जिसकी वजह से आपको समझ में नहीं आता कि हम कहना क्या चाह रहे थे, ठीक है। जैसे कि आप थ्री, थ्री इडियट्स मूवी देखे होंगे, वहाँ पे वो कुछ बोलता है तो वहाँ पे एक रहते हैं ना प्रोफेसर जो बोलते हैं अरे भाई आप कहना क्या चाहते हो, यानी उसमें कुछ ऐसा मीनिंग्स आ रहा था जो उनको डायरेक्टली समझ में ही नहीं आ रहा था कि ये बंदा कहना क्या चाह रहा है, ठीक है। देखे थे ना, तो उसमें एक डायलॉग है ना जो हम लोग आमतौर पर, आमतौर पर यूज करते हैं कि आप कहना क्या चाहते हो, तो मतलब ऐसा कुछ मीनिंग है रिस्ट्रिक्टेड, अ, मतलब वहाँ पे कुछ ऐसा मीनिंग लॉस्ट हो जा रहा है जो, जो इंफॉर्मेशन क्रिएट कर रहा है और भेज रहा है, मतलब सेंडर और रिसीवर के पास सेंड तो कर दे रहे हैं लेकिन रिसीवर उसको रिसीव ही नहीं कर पा रहा है, ठीक है। तो वही हो जाता है लैंग्वेज is a restricted, ठीक है। अगला पे आते हैं लैंग्वेज is a arbitrary. जैसे लैंग्वेज है वो आर्बिट्री है। आर्बिट्री मतलब अननोन है। जैसे हम मान लेते हैं, बोलेंगे इसको लैपटॉप क्यों बोलते हैं, हम जिससे पढ़ा रहे हैं उसको लैपटॉप बोलते हैं, क्यों बोलते हैं, इसका कोई मीनिंग ही नहीं कि क्यों बोलते हैं, ठीक है। तो ये यहाँ लैंग्वेज ही क्या है, आर्बिट्री है। There, there is a no direct relationship between a word and the idea और द ऑब्जेक्ट। किसी भी आइडिया और वर्ड से, वर्ड के बीच में कोई भी रिलेशनशिप नहीं हो, होता है, तब उसको हम लैंग्वेज आर्बिट्री कहते हैं। जैसे we can not say we name a piece of furniture with four legs as a chair, it could have been something else. ऐसा नहीं है कि जिसका चार पैर हो उसको हम लोग चेयर कहते हैं फर्नीचर में, ऐसा जरूरी नहीं है। टेबल भी बोलते हैं, कुछ भी बोलते हैं, तो ऐसा कोई भी नॉन चीज नहीं है। आर्बिट्री मीन्स जनरली कॉन्स्ट, मतलब अननोन होता है, मतलब ऐसा कोई नॉन नहीं है जिससे हम कह सकते हैं। तो लैंग्वेज एक क्या है, लैंग्वेज is a arbitrary है, ठीक है। I hope समझ आया। चलिए, लैंग्वेज इज ए, अच्छा इसमें होता है ना, कहाँ गया, language is a abstract. Language is abstract because it represent general, generalized idea of a things और thoughts. A word could represent different ideas at a different times. Language is abstract कहने का मतलब क्या हुआ, जैसे उसमें थ्री इडियट्स का ही एग्जांपल देते हैं, उसमें बोला था ना कि मशीन क्या है, तो वो सिंपल भाषा में समझाने की कोशिश किया, लेकिन वो बोला कि ऐसे लिखोगे एग्जाम में, तो फिर बुक लाने जाता है तो अपना वो लंबा चौड़ा एक्सप्लेन करता है, तो बोलता है सीधा सीधी नहीं बोल सकते थे बुक है। उसी तरह से आप मान लीजिए कहीं, अ, आपको बोल दिए कहाँ गए, तो आप बोले जहाँ पे प्रसाद ले जाते हैं, फूल ले जाते हैं, जहाँ पे, अ, हम लोग, अ, पू-, पूजा करके हुमा जलाते हैं, आरती उतारने के बाद आते हैं, वहाँ गए हैं। इसको सीधा सीधी हम क्या बोल देते हैं, मंदिर गए हैं। तो लैंग्वेज इज एब्स्ट्रैक्ट। लैंग्वेज एक है, लैंग्वेज एक अब्स्ट्रैक्ट है जो पूरे चीज को समेट कर एक वर्ड में बोल दिया जाए, ठीक है। तो लैंग्वेज इज एब्स्ट्रैक्ट, यानी स्कूल हम जहाँ से ए बी सी डी सीखे हैं, जहाँ से हम लोग, अ, टेबल सीखे हैं, फिर one class two class three class पढ़े हैं, तो उसको हम डायरेक्ट बोल देते, ए, बोलता कहाँ गए, तो जहाँ ए बी सी डी सीखे थे, वन टू सीखे थे, वहाँ गए, डाइ-, सीधे बोल देते हैं स्कूल गए हैं, ठीक है। तो यही है लैंग्वेज इज एब्स्ट्रैक्ट, जिसको क्या करता है, language abstract because it represent generalised idea और थिंग्स, ठीक है। मतलब एक एग्जांपल दे रहे थे, किसी भी आइडिया को आप जनरलाइज करके बता सकते हैं, उसको हम लोग क्या कहते हैं, लैंग्वेज इज ए अब्स्ट्रैक्ट, ठीक है। अगला पॉइंट आते हैं, language is a creative. Language क्या है, एक क्रिएटिव है because is the ability to generate many word every day.
लैंग्वेज जो है वो क्रिएशन होते रहता है, क्रिएट होते रहता है। एक क्रिएटेबल है, जैसे हम लोग बोलते हैं ना खाने योग्य के ईटेबल, खा, जो खाने का चीज़ है उसे खाने योग्य बोलते हैं, यानी उसको ईटेबल बोलते हैं, ठीक है। उसी तरह से लैंग्वेज है जो क्रिएटेबल है, उसको क्रिएट किया जा सकता है। जैसे एग्जाम्पल देते हैं, कोविड नाइन्टीन आया था, कोविड नाइन्टीन हम कोविड नाइन्टीन कैसे बोल रहे हैं, कोरोना वायरस, कोरोना वायरस और डिजीज, ठीक है, डिजीज कब आया था, 2019 में आया था, ठीक है। तो इसको सी ओ, सी ओ ले लिए, वायरस का भी ले लिए, वी आई ले लिए, डिजीज का डी ले लिए, और उन्नीस में आया था कोविड नाइन्टीन। देखिए यहाँ पे एक वर्ड क्रिएट हो गया कोविड नाइन्टीन। उसी तरह से हर दिन कोई ना कोई मीनिंग, कोई ना कोई लैंग्वेज का वर्ड हमेशा क्रिएट होते रहता है, ठीक है। तो इसलिए हम लोग बोलते हैं कि लैंग्वेज इज ए क्रिएटिव। तो I hope इसका फीचर समझ में आया होगा कि इसका कहाँ गया करेक्टरिस्टिक या फीचर्स ऑफ ए लैंग्वेज। पहला है लैंग्वेज इज आर्टिफिशियल, दूसरा है लैंग्वेज इज ए रिस्ट्रिकेटेड, तीसरा है लैंग्वेज इज ए आर्बिट्री, चौथा है आपका लैंग्वेज इज ए अब्स्ट्रैक्ट, पांचवा है लैंग्वेज इज ए क्रिएटिव, ठीक है। तो क्लियर है। चलिए अब नेक्स्ट टॉपिक पे आते हैं, रीडिंग एंड कंप्रेहेंशन। अब हम लोग देखते हैं रीडिंग एंड कंप्रेहेंशन के बारे में, ठीक है। तो रीडिंग जो होता है, ये process of looking at a series of a written symbols and getting meaning from them. तो यहाँ पे क्या होता है, रीडिंग और दो, एक दूसरा होता है कंप्रेहेंशन होता है। तो रीडिंग में होता है सिंपली किसी चीज़ को आपको रीड करना है, ठीक है, किसी चीज़ को पढ़ना है। जैसे मान लीजिए लिखा हुआ कहीं जा रहे हैं, लिखा हुआ है दिस इज मतलब कुछ भी लिखा हुआ है वहाँ पे। अब क्या एग्जाम्पल है, जैसे क्या बोलते हैं उसको, आ, कहीं भी जाते हैं तो बोर्ड पे कुछ लिखा रहता है, ठीक है, इन्फॉर्मेशन के लिए लिखा रहता है, ठीक है, तो उसको पढ़ते हैं तो वो क्या है, रीडिंग है। लेकिन जिसको पढ़ कर समझते हैं, उसका मीनिंग निकालते हैं, उसको हम लोग कंप्रेहेंशन कहते हैं, ठीक है। जिसको डेप्थ में, डीप में पढ़ते हैं उसको हम लोग क्या कहते हैं, कंप्रेहेंशन बोलते हैं। जिसको ऐसे ही सिर्फ उसको रीड आउट करते हैं, ऊपर ऊपर पढ़ लिए, उसको हम लोग क्या कहते हैं, रीडिंग कहते हैं। तो reading is the process looking at a series written symbols and getting meaning from them. उसका सैम्बल्स के देखना या उसको पढ़ना क्या कहलाता है, रीडिंग कहलाता है। और रीडिंग दो तरह के होता है, एक रीडिंग एक्सटेंसिवली होता है, एक रीडिंग इंटेंसिवली होता है। जो रीडिंग एक्सटेंसिवली होता है उसको सिर्फ स्टैंडिंग द सब्जेक्ट, सिर्फ सब्जेक्ट, जैसे ऊपर अखबार पढ़ते हैं तो वहाँ ऊपर लिखा हुआ रहता है, ऊपर ऊपर लाइन पढ़ लिए, ठीक है। रीडिंग इंटेंसिवली क्या है, for in depth knowledge of the text, उसको पूरा डिटेल में पढ़ने के लिए हम उसका पैराग्राफ के नीचे पढ़ते हैं। जैसे यहाँ पे क्या बोलते हैं, मान लीजिए उत्तराखंड में बाढ़ आया, ठीक है, ऊपर ऊपर पढ़िए, लेकिन कैसे आया उसको पूरा पढ़ना है तो हम उसको रीडिंग इंटेंसिवली बोलेंगे, उसको डेप्थ में अगर नॉलेज लेंगे तो, ठीक है। चलिए रीडिंग कंप्रहेंशन, रीडिंग कंप्रहेंशन क्या है? Refers to the ability to understand the information presented in the written form. जो लिखा हुआ है उसका इंफॉर्मेशन को समझ, समझना क्या कहलाता है? कंप्रीहेंशन कहलाता है। जैसे आप सिलेबस अपना पढ़ते हैं, ठीक है, तो सिलेबस में ऊपर ऊपर पढ़ देंगे तो हो जाएगा, खाली यहाँ पे पढ़ लेते कंप्रीहेंशन होता है। कंप्रीहेंशन क्या है इतना से आप समझते नहीं, उसको क्या करना, डिटेल में पढ़ना, तो रीडिंग कंप्रीहेंशन है, ठीक है। चलिए reason for poor comprehension, comprehension का मतलब कि उसको समझने में जो दिक्कत होता है, पुअर कंप्रहेंशन होता है, वो किसके वजह से होता है? तो inability to understand a word, आप उस वर्ड को समझ नहीं पा रहे हैं, ठीक है, पहला दिक्कत हुआ, पहला रीजन हुआ। दूसरा रीजन, आप सेंटेंस को नहीं समझ रहे हैं, कोई वर्ड को नहीं समझ रहे हैं। वर्ड नहीं समझने का मतलब, जैसे मान लीजिए अभी बोल देते हैं अभी वास्ट, वास्ट मीन्स क्या होता है, अब बहुत लोग ये वर्ड नहीं समझ में आ रहा, वास्ट मीन्स होता है बिग, बड़ा, ठीक है। तो देखिए अब समझ में आया, तो ये हो गया वर्ड, लेकिन किसी को सेंटेंस ही नहीं समझ में आ रहा, सेंटेंस ही नहीं समझ में आ रहा। सेंटेंस कहने का मतलब जैसे कोई अभी ये कोई लाइन ले लेते, सिलेबस का ही कोई टॉपिक ले लेते हैं जिसमें हम आपको पढ़ा दिए, लेकिन वो लाइन का मतलब आप नहीं समझे कि सर ये लाइन का मतलब क्या कह रहा है, ठीक है। जैसे मान लीजिए civilengineering से है तो बकलिंग ऑफ सैंड क्या है, अभी लाइन ही नहीं समझ में आ रहा है कि बकलिंग ऑफ सैंड क्या है। आपको इससे प्रॉब्लम नहीं है कि बकलिंग क्या है, आपको इससे प्रॉब्लम नहीं है कि बकलिंग क्या है, आपको इससे प्रॉब्लम है कि बकलिंग ऑफ सैंड होता क्या है, ठीक है। तो inability to understand a sentence, आपको सेंटेंस ही नहीं समझ में आ रहा है, ठीक है। Inability to understand how sentence relate to one other, अब पढ़ लिए सब चीज लेकिन रिलेट ही नहीं एक दूसरे से कर पा रहे हैं, ये भी एक रीजन है, ठीक है। पढ़ लिए दो तीन, पहला लाइन पढ़े, दूसरा लाइन पढ़े, खुद मतलब एक लाइन अपने में समझ में आ गया, दूसरा लाइन भी समझ गया, अब एक दूसरे को कैसे रिलेट करे, ये भी पुअर कंप्रहेंशन का एक रीजन हुआ, ठीक है। Inability to understand the information fits together a meaningful way, अब हम जो अपना सेंटेंस में फिट करना चाहते हैं उसकी, उसकी भी लैक्स हो सकता है, रीजन हो सकता है, लैक ऑफ इंटरेस्ट और कंसंट्रेशन। और सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि आपका कंसंट्रेशन सही होना चाहिए, ठीक है। आपका सबसे पहला आपका कंसंट्रेशन सही होना चाहिए, उसके प्रति इंटरेस्ट होना चाहिए। civilengineering करने आ गए, civilengineering करने का मन ही नहीं था, ठीक है, तो ये भी एक रीजन हो सकता है। Tips to improve comprehension skill, हमको, हम इस जो पुअर रीजन था रीजन था पुअर कंप्रहेंशन का, उसको हम कैसे डेवलप कर सकते हैं, कैसे इंप्रूव कर सकते हैं। तो पहला है read a variety of materials, do not limits yourself to text book. ऐसा नहीं है कि सिर्फ हम उसी को टे, एक टेक्स्ट बुक मान लीजिए कोई कॉपी है, जैसे बुक है आपका civilengineering का, उसको पढ़ लिए हो गया, नहीं, उसके बारे में आसपास चीज़ें को एनालाइज कीजिए, ठीक है। जैसे सर्वे पढ़ रहे होंगे, ठीक है, सर्वे में देख लिए कि कंपास क्या होता है। अब हम तो यहाँ बता दिए, लेकिन आप जब खुद पर उसको अप्लाई नहीं करेंगे, खुद ना देखेंगे, बिल्डिंग मटेरियल्स बता दिए, अब खुद से नहीं देखेंगे घर पे जाके ये वाला कौन सा छज्जा है, कौन सा लिंटल है, कौन सा विंडो, तो आपको दिक्कत होगा। तो ये क्या करना है, read a variety of material, बहुत तरह के मटेरियल पढ़ना है। जैसे जैसे अभी बता रहे हैं एग्जाम निकालना है, सिलेबस करवा दिए, उससे काम नहीं चलेगा। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हमको करवाना पड़ेगा, मैराथन करवाना पड़ेगा, रिवीजन करवाना पड़ेगा, तब जाके आपको पूरा तैयारी होगा एग्जाम का, ठीक है। अभी तो सिलेबस कंप्लीट कर रहे हैं, एग्जाम के दस दिन पहले से ये सब स्टार्ट करते हैं, अभी से नहीं स्टार्ट करते, ठीक है। एग्जाम के दस दिन पहले आपको सारा कुछ करवाया जाता है। तो ये डिफरेंट टाइप के मटेरियल्स को आपको गेन करना होगा, तब जाके सक्सेस करेंगे। तो उसी तरह से read a variety of a materials, ठीक है। सिर्फ टेक्स्ट बुक ना पढ़े, उसके आगे पीछे का उसका मॉडल सेट, क्वेश्चन पेपर, उसका अगेरे वगैरह भी देखिए, ठीक है। Read a fairly long portion of the material, try to read an entire section और चैप्टर इंस्टेड। क्या करना है उसको, लॉन्ग पोर्शन मटेरियल है जिसको क्या करना है, पढ़ते जाना है, समझते जाना है, सेक्शन वाइज सेक्शन, ठीक है, topic wise topic. Circle unknown और unfamiliar word as you read, जो आपको वर्ड नहीं पता है उसको अंडरलाइन करे, सर्कल करे और उसके बारे में मीनिंग देखे, उसके बारे में अपने जो आपको गाइड कर रहे हैं उनसे पूछे कि हाँ सर इसका मतलब क्या हो सकता है, इसका मतलब हम कैसे निकाल सकते हैं। इस तरह से आप अपने कंप्रहेंशन को बढ़ा सकते हैं। After reading recall as much of the information as possible, जी पढ़ पढ़ने के बाद उसको रिकॉल करने की कोशिश करें, ठीक है, फिर से रिवीजन करने, जैसे सर्वे पढ़ा दिए, अब उसको आप रिवाइज ही नहीं कर रहे हैं तो कुछ दिन के बाद आप उसके भूल जाएंगे, फिर ये भी नहीं पता होगा कि सर इसके बारे में क्या बोले थे। तो इसलिए पढ़ने के बाद उसको जस्ट रिवाइज करें। Consider how interesting the subject matter is and how much you already know about the subject. आपको क्या करना है, अपने सब्जेक्ट के प्रति एक इंटरेस्ट बनाना होगा, खुद से बनाना होगा, ठीक है। खुद से कैसे बना सकते हैं, जैसे मान लीजिए जो चीज़ पढ़ रहे हैं उसके बारे में इंटरेस्ट बढ़ाने के लिए बताते हैं। जैसे मान लीजिए आप क्या पढ़ना चाहते हैं, आपको इस सेमेस्टर में कौन सा टॉपिक सबसे ज़्यादा हार्ड लग रहा है, तो मेरे ख्याल से आपको ऑटोकैड लग रहा होगा, ठीक है।
तो ऑटो कैड लग रहा होगा मतलब ड्राइंग व्राइंग बनाने में, वैसे तो यहाँ पे अपलोड है, जाके देख सकते हैं आप, ठीक है, बहुत ही ईजी लगेगा। लेकिन मान लेते हैं कि आपको ऑटो कैड लग रहा है, या अपना सब्जेक्ट आप शेयर कर सकते हैं कि आपको किस सब्जेक्ट में दिक्कत लग रहा है, तो उसके बारे में बताएंगे। तो यहाँ मान लीजिए ऑटो कैड लग रहा है, तो सबसे पहले उसका थ्योरी पढ़े, थ्योरी पढ़ के तो कुछ समझ में नहीं आएगा, उसका प्रैक्टिकली करके देखिए, ठीक है, कैसे कैसे कर रहे हैं, पोली लाइन क्या है, ठीक है, या जो भी है उसका ट्रिम कमांड क्या है, सबको अप्लाई कर करके देखिए, देखिए धीरे धीरे आपका इंटरेस्ट बढ़ जाएगा, ठीक है। सर्वे है, सर्वे को पढ़े, उसके बाद उसका जैसे जिस तरह से आप डेली रील्स देखते हैं, आप वहाँ पे कंपास का कंपास डाल के उसका रील्स देखा कीजिए, ठीक है। जो जनरल रील्स देखते होंगे डांस वांस वाला, उसको छोड़िए, आप सर्वे से रिलेटेड रील्स देखिए, आपको ज़्यादा नॉलेज बढ़ते चला जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आप इंटरेस्ट अपने सब्जेक्ट में बना सकते हैं अगर जिसमें दिक्कत लग रहा है। Answer question about the material after reading it, उसका आंसर क्वेश्चन करें। सबसे बड़ी बात है कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन, जब आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम दीजिएगा तो पढ़ाई से कुछ नहीं होगा, सिलेबस खत्म करने से आपका पेपर नहीं निकलेगा, कभी नहीं निकलेगा। सिलेबस पे कंप्लीट करने से आपका पेपर कभी नहीं निकलता। ऐसा नहीं कि मेरा तो सिलेबस कंप्लीट हो गया, आपको क्वेश्चन लगाने होते हैं, ठीक है। क्वेश्चन का एक क्वेश्चन आंसर का मॉडल सेट होता है, जिसको लाइए, क्वेश्चन बना बना के देखिए, प्रैक्टिस कीजिए, तो पहला दिन सौ क्वेश्चन में पचास क्वेश्चन सही होगा, पूरा पूरा सब्जेक्ट की सिलेबस कंप्लीट होगा, फिर भी पचास क्वेश्चन सही होगा, साठ क्वेश्चन सही होगा। फिर एक बार बनाएंगे, फिर उसको कहाँ कहाँ गलती हो गया फिर देखेंगे, फिर से जो सिलेबस कंप्लीट किए थे फिर से उसको पढ़ेंगे, फिर से क्वेश्चन लगाएंगे। इस तरह से करते करते तैयारी होता है कंपटीशन एग्जाम का, ठीक है। तो ये आज यहीं तक रहने देते हैं, फिर कल से कल हम लोग मिलेंगे टेक्निकल राइटिंग पे, ठीक है, टेक्निकल राइटिंग पे। तो आपको बेसिक बताने के बाद यहाँ से आपके क्या होंगे, डॉक्यूमेंटेशन पर से आपका सिलेबस का मेन रफ्तार पकड़ लेंगे, ठीक है। डॉक्यूमेंटेशन प्लानिंग पर से आपका मेन रफ्तार जो मॉड्यूल वन है उसका पकड़ लेंगे। अभी तक आपको इस डॉक्यूमेंटेशन प्लानिंग तक लाने के लिए रास्ता बना रहे हैं, ठीक है। जब वो रास्ता पे आप आ जाएंगे तो वहां से आप दौड़ना स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। तो चलिए आज हम लोग कहाँ तक लेके चले हैं, तो आज हम लोग यहाँ तक कहाँ गया, एक सेकेंड, सिंप्लिसिटी अवॉइड रिपीटेशन, कहाँ तक थे बाबू, एक सेकेंड, हाँ यहाँ तक, ठीक है। कल से हम लोग टेक्निकल राइटिंग से स्टार्ट करेंगे। Thank you so much यहाँ तक बने रहने के लिए। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक आप अपना टॉपिक कंप्लीट करें, ठीक है।